यहां हम लोग इंफोरमेटीव वीडियो लेकर आते हैं चैप्टर 10 में कवर कर रहा हूं इंडिविज़ डिफिरेंसे अमंग लर्नर्स तो इसका पार्ट वन अल्रीड मैं बना लिया है अब पार्ट टू मैं बनाने जा रहा हूं यानि उस वीडियो को कंटीन्यू कर रहा हूं आपके सामने अब तक मैं बात कर रहा था कि individual differences के basis क्या हो सकते हैं, concept मैंने बताया, कुछ examples मैंने दिये contemporary world के हिसाफ से मैंने आपको चीजों को बतानी की कोशिश की and साथी साथ understanding वाल एक factor होता है, वो चीज़े मैंने आपको बतानी की कोशिश की, now let's talk about the other part of the individual differences, जैसे कि हम इसको क्या सकते हैं, एफेक्टिव pedagogical ways एफेक्टिव pedagogical ways के बारे मैं अगर बात करेंगे हम लोग दोस्तों, तो कुछ points हैं आपर उबर कर आते हैं, जो पहले मैं आपको यहाँ पर लिख देना चाहता हूँ, आप भी copy कर लो अगर चाहो तो, क्योंकि यह exam oriented चीज़े हैं, exam में उसी टाइप की चीज़े पूछी जाती है, पहला होगा हमारा integration content दूसरा differentiated instruction ठेक है, तीसरा होगा ability grouping चाहता होगा lack of prejudices prejudices gender free perspective और पाच्वा जो होगा दोस्तों हमारा इगालीटेरियन पेड़ागोजी जी हाँ दोस्तों यह वो चीज़े हैं जो मैं आपको बतानी की कोशिश करूगा जो कहीं ने कहीं इंडिविज्विज्वल डिफरेंस में किस तरीके से इसको हम लोग जो है एक पॉजिटीव वे में उसको यूज कर पाए पहला सबसे पहला तो इंटेग्रेशन कंटेंड के बारे में अगर मैं बात करूंगा सपोस कर लिजे इसको कैसे समझ सकते हैं माल लिजे आपका एक दोस्त है एक ऐसा दोस्त है जो एकॉनमिकली अगर अथना जादा गूड़ लगिंग नहीं है आप जादा गूड़ लिकिंग हो लेकिन सुनने में थोड़ा लॉजिकली नहीं लगेगा आज के दुनिया के इसाफ से यह लॉजिकली आप इस बात को सपोर्ट नहीं कर पाओगे फिर बोलोगे का फायदा ही गया है ऐसे लोगो करने की कोशिश करते हो आप उसको पुछ करते हो कहीं न कहीं अगर आपके पास दस रुपे हैं तो आप ट्राइ करते हो कि अगर उसके पास एक रुपे है तो दस रुपे में से एक broad sense है, मैंने एक example देनी की कोशिश की आपको, कि किस तरीके से जो है, अपने तरफ आप ट्रैक कर सकते हो लोगों को, और उनके individual जो difference होने के बावजूद भी, जो कहीं न कहीं ये दर्शाती है, ये बताती है, कि वो socially थोड़ा सा ज्यादा, उनके अंदर ज्यादा पावर नहीं है, वो capacity नहीं है, लेकिन फिर भी आप उसको अपनी तरफ integrate कर रहे हो, तो ये effective pedagogical way हो सकता है, अपनी तरफ track करने का, ताके वो उसको भी socially वही rights मिल पाए, उसके बाद differentiated instruction, बिल्कुल कुछ जगे में differentiated instructions तो होना चाहिए, जैसे for example, बहुत सारे colleges होते हैं, जो सारे बहुत सारे co-education भी होते हैं, लेकिन बहुत सारे schools या colleges उन्हीं बातों पर निधारिक हैं, जहाँ पर मान लिजे सिर्फ लड़कियों की पढ़ाई ही possible है, यानि सिर्फ लड़कियों को हुई पढ़ना है उस school में, तो वहाँ पर differentiated instruction ही रहागा, कि हाँ, वहाँ पर लड़ रहे हो, girls school में, यहाँ पर लड़के क्यों नहीं पढ़ सकते हैं, तो यह बाई, यह अलग type की बात हो जाएगी, तो differentiated instruction भी कहीं कहीं होता है, कि मान लिजे एक physically challenge बच्चा है, तो वहाँ पर physically challenge बच्चा है, जो सुनने ही पाता है, जो देखने ही पाता है, तो क्या वो आप कि school में पढ़ सकता है, आंसरों का नहीं, बिलकुल नहीं पढ़ सकता है, उसका सबसे बड़ा reason यह है, क्योंकि वो उसको पढ़ाने का धंग तरीका बिलकुल अलग होने वाला एक अलग curriculum है, इसलिए वहाँ पर differentiated instruction का होना भी जरूरी है, तो यह negative way में नहीं है, बलके positive way मे उसकी भी भलाई है, और जो उनके साथ रहेंगे, उनकी भी भलाई है, तीसरा होता ability grouping, ability grouping कहने का मतलब है, हमें से कुछ हमारे friends ऐसे होते हैं, जिनकी ability sports में ज्यादा होती है, जिनकी ability cultural programs और extra curriculum activities में ज्यादा होती है, कुछ लोग education और reasoning mathematics में बहुत जारा तेज होते हैं, तो यहां दोस्तों, जैसी उनकी ability उसी साफ से उनको group wise बाटना चाहिए, बिल्कुल सही है यह, लेकिन साथी साथ lack of prejudices, gender free perspective के बारे में भी हम लोगों को बताना चाहिए, ऐसा नहीं है, कि एक बच्चा आप मैंने उनको बोल दिया, कि माननीजे कि दो friends है, एक friend पढ़ने में कम कम जोर है, वो तो, जाहिर सी बाते help मांगेगा जो ज़्यादा टाकत वर है, तो टाकत वर जो बंदा है, वो कहीं नहीं arrogance होता है, ज्यादा तर आया लोगों में एरोगेंस आया था पावर आने के बाब तो पावर कहीं ने कहीं तुम लड़की हो मैं लड़का हूं तुम गरीब हो मैं अमीर हूं तो ये जो constructive way में जिन policies and principles को बताया गया है जिस तरीके से जो prejudices है जिसमें जिसमें evil be evil factor बन सकता है वो वहाँ पर उन चीजों को हम लोग free perspective दे तो ज्यादा भैतर होगा इसलिए ability grouping में जैसा कि मैंने बताया कि ज्यादा अच्छा पढ़ने वाला थोड़ा कम अच्छा पढ़ने वाला त तरीके से अगर समझाएंगे तो फिर वो मामला कहीं और जाने वाला है दोस्तों तो फिर वो egalitarian society और pedagogy नहीं रहागा egalitarian कहने का मतलब ही है to divide resources among different individuals कहीं न कहीं egalitarian society अगर कहेंगे तो resources को बराबर बराबर लोगों में बाटना चाहे वो किसी भी कास्ट के हो किसी भी community को किसी किसी भी religion या sex के हो जिहां दोस्तों हर किसी को बराबर का हक मिलना चाहिए यह होता egalitarian pedagogy और हर किसी को एक खास करके बच्चों के अंदर इन सब टाइप की चीजों को जो लोगों में prejudices और जादा बढ़ा दे या arrogance और जादा बढ़ा दे हाँ प्राउड वाला फैक्टर ट जाता है तो बच्चों को इन चीजों को जो है प्री लेवल पे यानि प्री चाइल्ड़ूट एज में कहीं ने कहीं इन चीजों के बारे में education जो है अच्छे तरीके से देना चाहिए आगे बढ़ते हैं दोस्तो हमारा अगला point होगा types of ability grouping अगे नव अभी ability grouping के बारे में हमने अभी थोड़ा सा discuss किया था तो ability grouping को कितने हिस्सों में हम लोग classify कर सकते है टाइपस ओफ ability grouping दोस्तो एक होता है within बच्चों के बारे में बात कर रहा हूं मैं child development को लेकर तो school वाला age जो होता है बान का चाल्ड विदिन क्लास ग्रूपिंग जो सिस्टम होता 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 होमोजेनेस स्कील्स अब होमोजेनेस का मतलब होता है एक जैसे skills यानि एक जैसी qualities राइट अब एक जैसे qualities on the basis of same age ability ओके यानि एक बच्चा same age का है वो बच्चा भी mathematics को solve कर सकता है ये भी mathematics को solve कर सकता है अच्छे तरीके से problem solver हैं दोनों ही तो वो होमोजेनेस स्कील्स के कहलाएंगे तो within class grouping इस तरीके से करना चाहिए ठीक है उसके बाद जो point आता है दोस्तों types of next होता है हमारा types of ability grouping में between class grouping अब between class grouping के बारे मैं बात करेंगे दोस्तों तो आता हमारा heterogeneous heterogeneous task यह circular task होता है basically तो between class grouping में जो funda होता है heterogeneous task कहने का मतलब है अलग-अलग qualities को जो define करता है एक बंदा जो swimming जानता है और एक बंदा जो football खेलता है तो swimming करना या फिर football खेलना तो अलग-अलग चीज़ है तो दोनों अगर अलग-अलग तरीके से मानलो swimming करने वालों को अगर football खेलने के लिए कहेंगे तो जाहिर सी बात है कि वो football केल पाएगा या फिर football खेलने वालों को swimming करने के लिए कहेंगे तो वो भी नहीं कर पाएगा तो जो जिस activity में ज्यादा काबिल है, जाहिर सी बात है between class grouping में उन चीजों को ही लोगों को offer करना चाहिए बच्चों को offer करना चाहिए तो इसको कहेंगे हम लोग heterogeneous task अब educational implication के बारे में अगर बात करेंगे individual differences को लेकर तो मेरे हिसाब से होना चाहिए यहाँ पर देखें कुछ चीज़े educational जो implications होती है वो need के हिसाफ से ही आती है यह बात हमेशा आपको याद रखना है जो theories होती है वो need के हिसाफ से होती है अगर need ना हो तो उन चीज़ों का होना बेकार होता है तो यहाँ educational implication अब educational implication में होता है हमारा curriculum development ठीक है curriculum development मुझे पता है मैं थोड़ा बहुत bad handwriting रखता हूं no doubt at all तो मैं shortcut में बताता हूं curriculum development उसका होगा cooperative learning next जो होगा हमारा हां तो curriculum development कहने का मतलब है educational need के हिसाफ से हर जमाने का एक अलग need रहता है तो उसे साफ से curriculum को भी change करना पड़ता है design करना पड़ता है कि बच्चों को क्या need है right आज से दस साल पहले या अंदरा साल पहले इस type की कोई नए concept नहीं थे जैसे आज स्कूल में खास करके girls school में sanitary pads के बारे में भी students ने view को propagate किया कहीं नहीं और इसको लेकर जो है awareness के लिए demonstration के लिए बहुत सारे campaigns को सामने रखा गया कि how sanitary pads कितने ज्यादा जरूरी होते स्कूल में वगरा वगरा उन लड़कियों के लिए लेकिन यह concept पहले नहीं था तो educational implication में variations जो होते हैं उनमें अलग-अलग जो needs होते हैं उस हिसाफ से curriculum development होना जरूरी है और तभी हमारा हो पाएगा cooperative learning कहने का मतलब स्टूदेंस के हिसाफ से उनके साथ corporate करके उनको पढ़ाया जाए वगरा वगरा और इस तरीके से लेट देम realize their full potential right so till then individual differences के बारे में exam exam oriented चीजह मैंने आप आपके सामने रखी है so अगर आपको वीडियो पसंद आया है so like and subscribe thank you very much